कि आई ये बेटा करते आची क्लास शुरू आज हम कर रहे हैं हमारा बहुत इंपॉर्टन चैप्टर कॉनिक सेक्षिन तर्ट करने से पहले बता दू यह जो चैप्टर है बेटा क्लास 12 के अंदर बहुत बहुत जादा इंपॉर्टन है क्योंकि इसके वेसे स्केफ पूरा चै से जट से आपनेता सक्वानिक मेंस कॉन और सेक्षिन मतलब आट कि उसको बोते हैं पार्ट स्को यहां पर हम कों के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट के रिगार्दिए सब्सक्रारइग करी कि कि अस्छिति तुछ नांतक्र क्लिए जिस तरह यहां पैसे कर्व सा देगा वह कौन से दिखाता है यू करके पारा बोला ऐसे डिफरेंट इफरेंट सेक्शन के रिगार्डिंग पढ़ने जाएंगे यहां तक लिए तुम पहले बात करते हैं पहला सेक्शन है मेरा सर्कल क्या होता है जानते ओ सबसे पहला सर्कल क्या होता है पइर पहला वोला तुर एलिप्स and last hyperbola आई पहले हम बात करेते हैं circle की circle क्या होता है देखिए the collection of all the points the collection of all the points which are equidistant और equidistant के बाद थोड़ा space ठोड़ देन which are equidistant from a fixed point or fixed point के बाद physics space फिस language के बढ़के meaning बता सकते क्या मतलब हुआ बताओ एक सक्ट online में तो answer आ गया you got the collection of all points यानि वो सारे के सारे points क्या है which are equidistant from a fixed point जो एक fixed point से क्या है equal दूरी पर है let's say मैंने एक point place करा है यहाँ पर इससे दूरी पर एक point जहां से एक point रहे और इससे मैं कहता है 5 cm की दूरी पर एक point है point clear इतना 5 cm की दूरी पर बात समझाई अच्छा जी फिर एक और point है वो भी कितने दूरी पर है 5 फिर एक और point है 5 फिर and ऐसे करते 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 यह सारे जब यह points सारे कठे हो जाएंगे कौन सी shape बनाएंगे जहां से लेखना circle बनाएंगे पर बन रहा है नहीं बन रहा तो आले बोलो circle की definition के लिए है कि circle होता क्या अक्च्छल में वो सारे points जो एक fix point से fix distance पर हो यानि same gap पर हो अच्छे इस fix point को क्या बोलते है जो fix जाते है पर जगापर center fix point को क्या बोलते है मेरे बच्छा हम center और जो दूरी हो तुसको को बोलते है radius you are a bit confused जो ओके अब बात करते है इसकी equation की आईए equation तो मैं दूरी बता दूँगा कि यह होती ही क्या है आप बताओगे पता है ठीक है मैं आपसे पूचूँँगा यह नहीं पर equation बनने कैसे यह पूचूँगा यह बताओ फिर anyone कोई भी बताना चाहिए equation क्या होती है इसकी सेंटर को मैं क्या करता हूँ जिससा सेंटर है उसको मैंने बोल दिया a,b क्या बोल दिया a,b और एक variable point है variable point समझे जो क्या है अपनी जगाह पर move कर रहे है हिल रहे है बार-बार इसको लेट से मैंने बोला x,y क्या x,y अब बेको यह बताओ यहां से यहां तक क्या दूरी कैसे निकालते हैं किसी को याद है distance formula से कैसे distance formula से under root under root x2 minus x1 का whole square plus y2 minus y1 का whole square अच्छा यह जो यहां से यहां तक की दूरी से बोलते हैं हम radius इसे denote करके मैंने r से क्या r यही है न ओके ना वज़रा value पूट करना क्या बनी under root x minus a का whole square plus y minus b का whole square is equals to r root हड़ाने तो क्या करना पड़ेगा squaring x minus a का whole square plus y minus b का whole square is equals to r square वो लो point clear यही मेरे equation होगी तो आउजार equation में लिख लेते हैं क्या x minus a whole square plus y minus b का whole square is equals to r square और a b क्या denote कर रहे हैं a b क्या denote कर रहे हैं center center is equals to a कॉमा b और radius क्या है हाँ बोल यहां तक clear होगे या confusion ठीक है अच्छा एक छोटा सा note है उतकर्ष आप से पूछता हूँ note let's suppose मेरा center है origin क्या origin अब बता है equation क्यों होगे if the center is at origin अगर center origin क्यों x square plus y square is equals to r square क्यों बिल्को सही का पिटे देखो अगर origin पे है तो a और b क्या हो जाएगा 00 इस तरह a b हो जाएगा 00 yes or no लगा दो formula x minus 0 का whole square plus y minus 0 का whole square is equals to r square क्यों हो जाएगा यह x square plus y square is equals to r square clear ठीक है इससे note करो इसके बाए example number 2 करके दिखाओ right now अब यह छोटा सा question करना है find equation of surface center a and radius 4 center a हो radius 4 हो बिटा क्या हो जाएगा center दे रखा radius दे रखा है equation क्यों होती है x minus a बिटा a कितना है minus 3 whole square plus y minus 2 is equals to r r कितना है मेरे बच्चा 4 अब एक मिन यहां गलती है आपकी ncrd ने तो यही पर solve करके छोड़ दिया से कितना ही x plus c को whole square लिग दिया उसने y minus 2 का whole square right पर एक advice है एक बात सुन लो मेरे बच्चा everyone everyone advice क्या है आपकी rd शर्मा इसे पूरा solve करती है दूसरा ncrd कितना जो question आपको मिलेंगे यह solve मिलेंगे पूरे एक question अभी आगे आगे example 3 में जहां equation दे रखे होगी तो center और radius निकालना है ठीक है तो इसे open कर देना पहले कितने बच्चे ने open कर रहा रहा है इसे ठीक है nice a square plus b square plus 2ab a square plus b square minus 2ab common mistake बच्चा आडेंटी कह लगा कर रहते है y square minus 4 अच्छा जी अब x square और y square कितने होते है x square plus y square 6x और 4y 9 और 4 कितना हो गया 13 minus 6 यह काम काता है इदे कर देते हैं minus 3 बोलो point clear center और radius अब यह question हो गया ठीक है center दे रहा है radius दे रहा है x direct कर दू minus minus a whole square plus y minus minus b का whole square इसको स्चे radius कितने है बचा root में a square minus b square का whole square यह कितना हो जागा x plus a का whole square plus y plus b का is equal to a square minus b square yes or no open कर दे confusion पूछो हाँ अब आपने बोलो whole square कैसे है बिटा equation क्यों होती है x minus a का whole square y minus b का whole square is equal to r का square clear okay open करो a square plus b square plus 2ab a square plus b square plus 2ab a square minus b square पाइदा a square से x square cancel b square इंदर arrange for x square plus y square 2x plus 2by clear हो की बात अब एक question में देता हूँ जहाँ पर आपको equation है और center radius निकालना है क्या निकालना है पटा center और radius question है यह question number 5 परके दिखाओ right now sorry 5 नि 6 है यह हमारा बहुत basic है x plus 5 का whole square is equal to y minus 3 का whole square 36 करके दिखाओ right now अजी पिटा अब यह question है x plus 5 का whole square plus y minus 3 का whole square इसका कैसे निकलेगा center radius बताओ common sense x minus 5 x minus minus 5 y minus 3 का whole square is equal to 6 का square तो center क्या हुआ minus 5,3 बच्चे के लिखता हुआ minus 3 लिख देदा उठा के पहली mistake यह गर यह है अब मैं आपको next करा हूँगा कि जब equation बढ़ी है तो कैसे करते है center radius आपको और यihएगा है यहाँ करते हैs इस ननोलडडबले लिए ध 올라Winds अझा है तो और भी इस आपको पको और वादगो